हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Intersector shifting के लिए आपको आवेदन किस तरह से करना चाहिए, कौन सा तरीका जो है वो ज़्यादा सही होगा आपके लिए, ऑनलाइन या ऑफलाइन Mode, और क्यों होगा इस कारणों पर भी हम बात करेंगे। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि Intersector shifting आप करना चाहते हैं तभी आप इस वीडियो पर आए हैं, लेकिन कौन सा बेस्ट तरीका होगा ये बिना जाने अगर आप आवेदन करेंगे तो हो सकता है आपको थोड़ी समस्याओं का सामना करना पड़े। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पाठशाला। नमस्कार दोस्तों, मैं कुंवर जयंत सिंह आपके अपने चैनल Finance Key Pathshala में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पर हम फाइनेंस से संबंधित डिफरेंट टॉपिक्स पर बात करते रहते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन बटन को भी प्रेस जरूर कर दीजिएगा और साथ में इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पाठशाला। तो दोस्तों, बात करते हैं कि Intersector shifting, जब आप एक जॉब से दूसरे जॉब में जाते हैं या एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में, एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, तो ऐसी कंडीशन में आपके D D O, P O P, D T A या आप कहें डी टी ओ, ऐसे कोई भी जो भी आपके संबंधित अधिकारी उन वहाँ से अपने प्राण को आपको शिफ्ट करना होता है अपने करंट एम्प्लॉयर के पास, जो करंट अधिकारी होते हैं। तो जो पुराने अधिकारी होते हैं आप उनको सोर्स नोडल ऑफिस कहा जाता है, जहाँ पर आपको भी शिफ्ट करना है वो टारगेट नोडल ऑफिस होते हैं। और यहाँ पर शिफ्टिंग की दो प्रक्रियाएं उपलब्ध हैं, आप ऑनलाइन Mode में जा सकते हैं और ऑफलाइन Mode में। ऑनलाइन Mode में आप सी आर ए की वेबसाइट पर, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आपके C R A N S D L, जिनका नाम बदल कर प्रोटीन हो चुका है, यहीं पर आपका अकाउंट शिफ्ट होगा, यहीं पर आपका अकाउंट भी रन करेगा। तो जब आपको यहाँ पे प्रोसेस के लिए अप्लाई करना है तो आप अपने क्रेडेंशियल, जो भी आपके आईडी पासवर्ड है, वहाँ से लॉगिन करेंगे और Intersector shifting के आवेदन जो ऑप्शन है वहाँ से जाकर प्रक्रिया कंप्लीट करेंगे। उस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है। और ऑफलाइन Mode में इसे करने के लिए आप अपने नोडल ऑफिस के पास, अपने करंट एम्प्लॉय के पास एक फॉर्म भरकर संबंधित डॉक्यूमेंट लगाते हुए और उनके पास जमा कर देंगे। तो यहाँ पर वो प्रोसेस जो होगी वो ऑफलाइन Mode कही जाएगी, क्योंकि वहाँ पर आपने ऑनलाइन कुछ भी नहीं किया है, आपने इंटरनेट भी नहीं ओपन किया, ना अपना अकाउंट ओपन किया। अब आपको किस मोड के साथ जाना चाहिए, ऑनलाइन या ऑफलाइन? ऑनलाइन में आपको दौड़ भाग नहीं करनी है, देखने में तो ऐसे ही लगता है क्योंकि आपने अपने मोबाइल लैपटॉप से ये प्रोसेस कंप्लीट की। ऑफलाइन Mode में आपको अपने डिपार्टमेंट के पास जाना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, अभी देखने में भले लगता है कि ऑनलाइन Mode ज़्यादा इजी है, लेकिन जिन लोगों ने ऑनलाइन मोड से अप्लाई किया हुआ है उनके उनमें से काफ़ी लोगों की क्वेरीज मेरे पास आ रही हैं, उनसे मोबाइल पर भी बात हुई है। तो लोगों की समस्या ये हो रही है कि जब वो टारगेट ऑफिस के पास जा रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि सोर्स ऑफिस वेरीफाई करेगा, अथराइज करेगा, तब मेरे पास आएगा। सोर्स ऑफिस के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि मुझे आपकी डिटेल्स ही शो नहीं हो रही है। बहुत बार तो टारगेट ऑफिस के पास भी डिटेल्स नहीं शो हो रही है जहाँ पर आपने अप्लाई किया है, जहाँ का आपने कोड दिया हुआ है, और उनको कुछ शो ही नहीं हो रहा है। तो कह रहे हैं मैं क्या कर सकता हूँ। अब आप कहते हैं कि चलिए अगर आपको नहीं शो हो रहा है तो कोई बात नहीं, मेरा वो आवेदन जाने दीजिए, आप ऑफलाइन मोड में डाल दीजिए। जब ऑफलाइन मोड के लिए कहते हैं उनको फिर से वही फॉर्म दे देते हैं आप भरकर, तो वो कहते हैं कि आपने ऑनलाइन मोड में अप्लाई किया हुआ है, तब इसके नाते हम लोग ऑफलाइन मोड में भी आपका प्रोसेस नहीं कर सकते, क्योंकि उनको फिर जाना तो ऑनलाइन ही मोड में पड़ेगा, भले आप ऑफलाइन मोड में जा रहे हैं। तो यहाँ पर लोगों के साथ टेक्निकल इशू हो रही है, लोग बात कर रहे हैं वहाँ पर nsdl के जो नंबर हैं टोल फ्री नंबर, तो वहाँ से भी कोई स्पष्ट जवाब नहीं। मेरे पास लोगों के मेल भी आए हुए हैं कि जो मेल उन्होंने किया था nsdl को ग्रीवांस में, वहाँ से क्या जवाब मिला। तो वहाँ यही कहा जा रहा है कि चेकर और मेकर से जब चीज़ें अथराइज होंगी तब वहाँ पर आपकी ये प्रोसेस कंप्लीट होगी। बहुत मायने ये नहीं रखता कि चेकर और मेकर क्या काम करेंगे, मायने ये रखता है कि सोर्स नोडल ऑफिस के पास आपकी रिक्वेस्ट पहुँची हो और वहाँ पर वो उसे अथराइज कर सकें, उन्हें शो करें। तो ये कुछ टेक्निकल चीज़ें आ रही हैं। अब ये टेक्निकल इशू क्यों आ रहे हैं? क्योंकि सिस्टम अभी बिल्कुल नया है। जब भी nsdl कोई या कह सके प्रोटीन जब भी कुछ भी नया चेंज करते हैं तो उसके साथ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर SOP जारी करते हैं कि सोर्स नोडल ऑफिस या टारगेट नोडल ऑफिस कहाँ पर जाके किन किस तरीके से इन चीज़ों को चेक करेंगे, वेरीफाई करेंगे। लेकिन मैंने अभी जो मैं सर्च कर पाया, मैंने कहीं भी नहीं देखा कि SOP उन्होंने जारी किया हो कि ऑनलाइन जो इंटर सेक्टर शिफ्टिंग के लिए आवेदन आएंगे उसे आप कैसे चेक करेंगे, कैसे प्रोसेस करेंगे। दूसरी बात जो पता चल रही है कि ऑफलाइन मोड में आप कई के सोर्स नोडल ऑफिस का कोई रोल नहीं रहेगा, अर्थात आप टारगेट नोडल ऑफिस के पास ही अगर अप्लाई करते हैं तो वो सीधा CRA से रिक्वेस्ट कर देंगे और CRA वहाँ से शिफ्टिंग कर देगा। एक तरफ से जब सोर्स नोडल ऑफिस का रोल नहीं रहेगा तो वहाँ पर ये वेरिफिकेशन अथराइजेशन की दिक्कतें नहीं आएंगी। और पहले भी ऑफलाइन मोड में जब मैंने आवेदन किया हुआ था और मेरा तो एक हफ्ते के अंदर शिफ्टिंग हो गया था, तो मैंने ऑफलाइन मोड में ही किया हुआ था, तब तो ऑनलाइन मोड था भी नहीं। बहुत बार आपकी शिकायतें आती हैं कि सर आपने आधी अधूरी जानकारी दी है। दोस्तों, मेरा कोई ऐसा उद्देश्य तो नहीं है कि मैं आपको आधी अधूरी जानकारी दूं। अगर मैंने ऑनलाइन इंटर सेक्टर शिफ्टिंग के लिए आवेदन की प्रोसेस दिखाई तो मैंने बस देखा कि हाँ वेबसाइट पे कुछ नया आ गया है, इसके बारे में आपको भी अवेयर करना चाहिए। जहाँ तक की प्रोसेस मुझसे संभव थी वहाँ तक का मैंने वहाँ पे कंप्लीट नहीं किया। अब चूँकि मुझे शिफ्टिंग नहीं करनी थी, अगर मैं शिफ्टिंग करता तो मैं जानता कि जानता कि आगे के क्या चैलेंज हैं, और जब मैं उन चैलेंज से डील करता तो मैं आपको बता पाता कि ये सारी चीज़ें आएंगी। तो हो सकता है कि मैं पहले ही आपको अवेयर कर देता कि ये चीज़ें आ तो गई हैं ऑनलाइन मोड में, लेकिन इसे अभी आप कीजिएगा नहीं क्योंकि आपको आगे दिक्कतें होंगी। तो दोस्तों सारी की सारी प्रोसेस मैं खुद नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरी भी हर चीज़ की लिमिटेशन है, हर चीज़ को मैं खुद एक्सपीरियंस नहीं कर सकता हूँ। बहुत से नॉलेज मैं आपको सिर्फ नोटिफिकेशन से, वेबसाइट पे जो अपडेट आएंगी, PFRDA के जो आदेश होंगे, प्रोटीन की जो अपडेट होगी, या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस अगर कुछ अपडेट देता है, तो ये सारे अपडेट ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। मैं ढूंढता तो रहता हूँ कि कौन सी ऐसी चीज़ मैं आपको बता सकूँ जिनकी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो और मैं उसे कंप्लीट कर सकूँ। तो दोस्तों कंप्लीट करने के लिए मुझे टाइम लगेगा क्योंकि मेरे हर चीज़ के अपने पर्सनल एक्सपीरियंस नहीं हो पाएंगे। आप लोगों के एक्सपीरियंस ही से मैं दूसरों की हेल्प कर पाता हूँ। तो मैं समझता हूँ कि अगर किसी के काम में व्यवधान आता है और intersector shifting के कारण अगर किसी की सैलरी बाधित होती है तो निश्चित तौर पर उसे गुस्सा आएगा। तो मुझ पर भरोसा बनाए रखने के लिए आपका मैं फिर से एक बार शुक्रिया अदा करता हूँ। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेशन, नॉलेज और अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।